दोस्तों, हिंदू की असली पहचान तिलक से होती है। मान्यता है कि तिलक लगाने से समाज में मस्तिष्क हमेशा गर्व से ऊंचा होता है। हिंदू परिवारों में किसी भी शुभ कार्य में तिलक या टीका लगाने का विधान है। ये तिलक कई वस्तुओं और पदार्थों से लगाया जाता है। इनमें हल्दी, सिंदूर, केसर, भस्म और चंदन आदि प्रमुख है। परंतु क्या आप जानते हैं कि इस तिलक लगाने के प्रति भावना क्या छिपी है? यह तिलक क्यों लगाया जाता है और इनका महत्व क्या है? इनके बारे में नहीं जानते हो ना, तो कोई बात नहीं, आज के ये वीडियो देखते रहिए। आज के ये वीडियो में मैं आपको इसी टॉपिक पर बात करूंगा। लेकिन दोस्तों, शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरी चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाली सभी technical and non technical video की नोटिफिकेशन जल्दी से मिले। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलो शुरू करते हैं। पुराणों में वर्णन किया गया है कि संगम तट पर गंगा स्नान के बाद तिलक लगाने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। यही कारण है कि स्नान करने के बाद पंडों द्वारा विशेष तिलक अपने भक्तों को लगाया जाता है। माथे पर तिलक लगाने के पीछे आध्यात्मिक महत्व है। नॉर्मली हमारे शरीर में सात सूक्ष्म ऊर्जा केंद्र होते हैं जो अपार शक्ति के भंडार होते हैं। इन्हें चक्र कहा जाता है। माथे के बीच में जहाँ तिलक लगाया जाता है वह आज्ञा चक्र होता है और माना जाता है कि यह चक्र हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर्ण स्थान है, जहाँ शरीर की प्रमुख तीन नाड़ियाँ ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना मिलती है, इसलिए इसे त्रिवेणी या संगम भी कहा जाता है। और दोस्तों, यह गुरु स्थान कहलाता है। यहीं से पूरे शरीर का संचालन होता है। यही हमारी चेतना का मुख्य स्थान भी है। इसी को मन का घर भी कहा जाता है। इसी कारण यह स्थान शरीर में सबसे ज़्यादा पूजनीय है। योग में ध्यान के समय इसी स्थान पर मन को एकाग्र किया जाता है। तिलक लगाने से एक तो स्वभाव में सुधार आता है और देखने वाले पर सात्विक प्रभाव पड़ता है। तिलक जिस भी पदार्थ का लगाया जाता है उस पदार्थ की जरूरत अगर शरीर को होती है तो वह भी पूर्ण हो जाती है। तिलक किसी खास प्रयोजन के लिए भी किया जाता है, जैसे यदि मोक्ष प्राप्ति करनी हो तो तिलक अंगूठे से, शत्रु को नाश करना हो तो तर्जनी से, धन प्राप्ति हेतु मध्यमा से तथा शांति प्राप्ति हेतु अनामिका से लगाया जाता है। आमतौर से तिलक अनामिका द्वारा लगाया जाता है और उसमें भी केवल चंदन ही लगाया जाता है। तिलक संग चावल लगाने से लक्ष्मी को आकर्षित करने का तथा ठंडक प्रदान करने का निमित्त छुपा हुआ होता है। नॉर्मली प्रत्येक व्यक्ति को तिलक जरूर लगाना चाहिए।
मान्यताओं के अनुसार शून्य मस्तक को शुभ नहीं माना जाता है। माथे पर चंदन, रोली, कुमकुम, सिंदूर या भस्म का तिलक जरूर लगाना चाहिए। तिलक हिंदू संस्कृति में एक पहचान चिन्ह का काम करता है। तिलक लगाने की केवल धार्मिक मान्यता ही नहीं, बल्कि इसके कई वैज्ञानिक कारण भी होते हैं। हिंदू धर्म में जितने संतों के मत है, जितने पंथ है, संप्रदाय है, उन सबके अपने अपने अलग अलग तिलक होते हैं। तंत्र शास्त्र में पंचगंध या अष्टगंध से बने तिलक लगाने का बड़ा ही महत्व है। तंत्र शास्त्र में शरीर के तेरह भागों पर तिलक लगने की बात कही गई है, लेकिन समस्त शरीर का संचालन मस्तिष्क करता है, इसलिए इस पर तिलक करने की परंपरा अधिक प्रचलित है। तिलक लगाने में सहायक हाथ की अलग अलग उंगलियों का भी अपना अपना महत्व होता है। दोस्तों, मैं आपको फिर से बता दूं कि हमेशा अनामिका उंगली से तिलक लगाया जाता है। अनामिका उंगली सूर्य की प्रतीक होती है। अनामिका उंगली से तिलक लगाने से तेजस्वी और प्रतिष्ठा मिलती है। साथ ही जब भी मान सम्मान के लिए अंगूठे से तिलक लगाया जाता है। अंगूठे से तिलक लगाने से ज्ञान और आभूषण की प्राप्ति होती है। विजय प्राप्ति के लिए तर्जनी उंगली से तिलक लगाया जाता है। तिलक किसी भी रंग का हो, सभी में ऊर्जा होती है, लेकिन सफ़ेद रंग यानी चंदन से तिलक को शीतलदायी, लाल रंग के तिलक को ऊर्जावान और पीले रंग के तिलक को प्रसन्न रहने के लिए लगाया जाता है। वहीं शिव भक्त भभूति यानी काले रंग का तिलक भी लगाते हैं, जो मोह माया से दूर रहने के लिए सूचक है। तो दोस्तों, मेरी ये वीडियो देखकर आपको पता चल गया होगा कि हमारी हिंदू संस्कृति में तिलक का क्या महत्व है। अगर आपको मेरी ये वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, यूज़फुल लगी है, तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलें, जिस दूसरों को भी ये बात पता चले। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक थैंक यू.